हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं सऊदी अरब को लेकर कि अभी जो लोग इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं वो आखिर कब तक इंतजार करेंगे सऊदी अरब डायरेक्ट जाने के लिए। इसके अलावा उनको कौन कौन सी चीजें अभी करनी पड़ेंगी, क्योंकि आने वाले दिनों में जब उनको सऊदी अरब डायरेक्ट जाने के लिए परमिशन मिलेगी तो उन सारी चीजों की जरूरत पड़ेगी। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल की खबरों से जुड़े रहना चाहते हैं, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, सऊदी अरब को लेकर मैं बात करूं उससे पहले एक अपडेट, बड़ी अपडेट बहरीन को लेकर आई है, उस पर मैं बात कर लेता हूं। बहरीन की तरफ से अपडेट यह है कि बहरीन ने इंडिया और पाकिस्तान को रेड लिस्ट से बाहर कर दिया, यानी अब इंडिया और पाकिस्तान ग्रीन लिस्ट में आ गए हैं। ये बहुत ही अच्छी खबर है, बहरीन से आई है दोस्तों। ये आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें बाहर कर दिया गया भारत और पाकिस्तान को, जो अब तक रेड लिस्ट में थे इनको बाहर किया गया, इनको अब ग्रीन लिस्ट में लाया गया, यानी यहाँ के लोगों के लिए एक बेहतर खबर आई है। इंडिया पाकिस्तान के साथ में ही पनामा को और डोमिनिका को भी रेड लिस्ट से बाहर करके ग्रीन लिस्ट में शामिल किया गया, जबकि कुछ देशों को रेड लिस्ट में शामिल किया गया, जिसमें बोस्निया है, इसके अलावा स्लोवेनिया है, साथ में ही इथोपिया है, कोस्टारिका और इक्वाडोर है। तो इनको रेड लिस्ट में शामिल किया गया, जबकि इंडिया और पाकिस्तान को रेड लिस्ट से बाहर करके ग्रीन लिस्ट में शामिल कर लिया गया। तो ये बहरीन से दोस्तों एक अपडेट है, जरूरी अपडेट है। अब बात करते हैं दोस्तों सऊदी अरब को लेकर। तो सऊदी अरब ट्रेवल करने के लिए इंडिया से अभी केवल उन्हीं लोगों को परमिशन मिली हुई है जिन लोगों ने वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब में लगवाई हुई है और छुट्टी पर इंडिया आए हुए हैं। वो सारे लोग इंडिया से सऊदी अरब डायरेक्ट ट्रेवल कर रहे हैं, फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं। लेकिन जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवाई हुई है, कोविशील्ड वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवाई हुई है, इसके अलावा जिन लोगों ने वैक्सीन की एक डोज सऊदी अरब में लगवाई हुई है और छुट्टी पर इंडिया आ गए और दूसरी डोज इंडिया में लगवा ली, वो सारे लोग अभी इंतजार कर रहे हैं। तो उन लोगों का इंतजार भी खत्म होगा, ऐसा नहीं है कि वो लोग बहुत लंबे समय तक इंतजार करेंगे, क्योंकि कोई भी देश एकदम से लोगों को बुलाना नहीं चाहता। अभी दुबई ने जब फ्लाइटें शुरू की तो पहले उन लोगों को बुलाया जिन लोगों ने अपना वैक्सीनेशन यूएई में कराया हुआ था, उसके बाद धीरे धीरे ढील दी गई और आज की तारीख में सारे लोगों को एंट्री दी जा रही है। Visit visa, tourist visa, employment visa, residents visa, UAE में वैक्सीनेटेड वालों को, अदर वैक्सीनेटेड वालों को, सबको अब एंट्री दी जा रही है यूएई की तरफ से। तो ऐसे ही धीरे धीरे ढील दी जाएगी सऊदी की तरफ से भी। अभी कुवैत ने जो प्रक्रिया शुरू की उसमें भी कोटा निर्धारित कर दिया गया इंडिया का कि इंडिया से एक हफ्ते में 760 लोग ही आ सकते हैं। तो ऐसे ही हर देश कर रहे हैं कि एकदम से भीड़ इकट्ठा ना हो, कम कम करके लोग आए। तो जब आगे आने वाले दिनों में नंबर आएगा इंडिया से जिन लोगों ने वैक्सीनेशन कराया हुआ है, तो उनके लिए भी जानना जरूरी है कि क्या क्या चीजें वो पहले से ही कर लें। तो पहली चीज ये है कि अगर आपने अपना वैक्सीनेशन आधार कार्ड से कराया हुआ है तो आप कोविन वेबसाइट पर जाकर वहां पर अपना पासपोर्ट डिटेल्स ऐड कर दें, क्योंकि ये जरूरी है, आपके वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पे आधार पासपोर्ट का नंबर होना जरूरी है। तो अगर आपने आधार कार्ड से वैक्सीन लगवा लिया है तो आप वहां पर जाकर कोविन वेबसाइट पर अपना पासपोर्ट डिटेल्स ऐड कर दें। दूसरी बात यह है कि आप तवक्कलना आईडी बना लें, कोई आपका दोस्त हो सऊदी अरब में, इसके अलावा कोई आपका रिलेटिव हो, रिश्तेदार हो, कोई भी हो जिसको आप जानते हो सऊदी अरब में, उसको आ, उसको बोल दीजिए कि वो आपका तवक्कलना पे आईडी बना दे, तो वो तवक्कलना पे आईडी आपको आ, आपका बना देगा, रजिस्ट्रेशन कर देगा। उसके बाद इंडिया में आप डाउनलोड करके तवक्कलना उस पर लॉगिन कर सकते हैं। और तीसरी बात यह है कि ये चीजें होने के बाद आप ई सर्विस पोर्टल पर जो एमओएच का है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का है सऊदी अरबिया का, उस पर आप अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन कर दें, जिससे आपका तवक्कलना पर इम्यून हो जाए। तो इसलिए ये सारी चीजें आप पहले से ही कर लें, जिससे जब आपको इंडिया से सऊदी अरब डायरेक्ट जाने के लिए परमिशन मिले तो आपको जल्दबाजी में ये सारी चीजें ना करनी पड़े। इसके अलावा दोस्तों एक और जरूरी चीज है, अगर आपने वैक्सीन की एक ही डोज अब तक लगवाई हुई है और एक डोज लगवाने के बाद 28 दिन बीत चुके हैं तो दूसरी डोज भी लगवा लीजिए, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने साफ बोला हुआ है जिनको विदेश की यात्रा करनी है, चाहे पढ़ाई के सिलसिले में, काम के सिलसिले में या और किसी सिलसिले में विदेश की यात्रा करनी है, तो वो सारे लोग वैक्सीन की दूसरी डोज 28 दिन के बाद लगवा सकते हैं। तो अगर आपका वैक्सीन का पहला डोज लगा हुआ है और 28 दिन बीत चुके हैं तो आप दूसरी डोज भी जल्द से जल्द लगवा लीजिए। बहरहाल दोस्तों ये कुछ जरूरी चीजें थी जो मैंने आपको बता दी हैं। आगे कोई अपडेट होगा इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर कि जो लोग इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं उनके लिए कब परमिशन है, इसको लेकर आगे दोस्तों कोई अपडेट होगा या फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर कोई और जरूरी अपडेट होगी, खासतौर पर India Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए दोस्तों आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और थोड़ा बहुत हमारे चैनल का भी ख्याल रखिए। Good bye.